वेल आज मेरे पास है गेलेक्स का Slider 03 अब ये गेलेक्स का होट सेलिंग माउस है और इसमें आपको गेलेक्स का अपना सेंसर मिल जाता है प्राइजिंग इस जस्ट 799 अब बहुत बार निकालते हैं माउस को तो बॉक्त मिलता है हमें जस्ट माउस एंड उसका यूजर मैंवल या बोईस माउस लुक्स वेरी गूड एंड वरी इग्रेसिव वेट अ मिनिट अब लोक से तो काम नहीं चलने वाला ना वेल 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 अब आपको एक माउस बाइ करने से पहले तीन इंपोर्टेंट इंक्स का ध्यान रखना है फस्ट इस कंफर्ट सेकेंड इस परफॉर्मेंस एंड थार्ड इस बीड को आटी अब बीड को आटी थार्ड में क्यूं विकॉस कंफर्ट ही अच्छा नहीं होगा तो नहीं आप परफॉर्मेंस के उटले सकर पाओगे और बीड को आटी से आपको घंटा फरक नहीं पड़ने होगा ओके बहुत हो गई बात है यहां पर हम कंफर्ट से स्टार्ट करते हैं इस माउस के तो हमें जो कंफर्ट यह माउस ओफर करता है बाई वह बहुत ही परफॉर्मेंस के बाई बाई जो यह माउस को इतना प्रीमियम फील होगा न मैं एक्स्टेइन नहीं कर सकता है वह चीज आप से याप वैस अब कंफर्ट में यह माउस पास हो गया है लेट्स टॉक बाउट परफॉर्मेंस अब परफॉर्मेंस जानने के लिए मैंने यहां पर ना पर सच करा इस में माउस का सेंसर के गलेक्स में कौन सा यहां पर यूज कर आया लेकिन मुझे कहीं भी नहीं मिलता है सेंसर का नाम लेकिन कुछ फीचर्स यहां मिलते हैं यहां पर 7200 का DPI और 125 अपर पॉलिंग रेट्स इस माउस मिल जाते हैं आपको 7 प्रोग्रमे मेरा gaming experience रहा है, वह रहा है, ultimate like, मैंने यहां पर सारी comping games के लिए, यहां वैल्वेंट के लिए, हर एक gun मैंने यूज़ करा, मतलब मैं honestly बोलो तो मुझे लगता है ने कि मैं 800-900 वा mouse यहां पर use कर रहा हूँ, literally aim accuracy बहुत अची थी, पूरा mouse यहां पर आपको plastic base में मिलता है, लेकिन उसके top में आपको यहां पर rubber texture में, जो एक gripping मतलब उसको मैं क्या ही बोलू, वो इतनी smooth है, मेरा पहला experience होगा इस वाली rubber texture के साथ ना, जो इतना smooth मिला है, आपको इतना premium फील करवाता है, by build quality, solid build quality मिल जाती है इसके साथ हमें, so yeah boys, अब एक mouse को और interesting क्या चीज़ बनाती है, वो है उसकी RGB, एड इस mouse में आपको क्या कौन मिलते हैं, उसके बारे में बात करता हो, first of all, start करता हो अपनी RGB से ना, तो आपको guys, इस mouse में मिल जाती है, RGB बर-बर के like, आपको mouse में, GALAX के लोग के साथ RG मिलती है, आपको scroll down के बटन के अदर RG मिलती है, यहाँ पर ना, आपको pyramid style में, आपको sides में भी RGB मिल जाती है, इस RGB को आप पूरा control कर सकते हो, GALAX के extreme plus software से, जहाँ पर आप GALAX का हर एक component कस्टमाइज कर पाओगे, इस software को guys, आप अपने phone में भी use कर सकते हो, यहाँ पर आप mouse को पूरा कस्टमाइज कर सकते हो, अपने clicks को, अपने DPI को, आप macro keys भी यहाँ सेक्ट कर सकते हो, link description में वहाँ से आप download कर लेने software को, ओके, let's talk about the cone, क्या cone मिलते हैं हमें इस वाले mouse के अंदर, तो भाई, यहाँ मिलती है आपको 1.5 meter की एक bridged cable with USB jack के साथ में, आप यह cone ना subjective भी हो सकता है, because आपका desktop का, मतलब आपका table है, वो कितना बड़ा है, mouse से आपका cabinet कितनी दूर है, यह चीज़ डिपेंड करते हैं, because यहाँ मिलती है आपको 1.5 meter की cable, जो मुझे personally छोटी लगी भाई, मतलब आज के time में 1.82 meter की cable आ रही है, तो यह subjective है, लेकिन मुझे एक यही cone मिला, इस वाले mouse के अंदर, that is it guys, अब आपको भी यह वाला mouse अच्छा लग है, तो link in description वहाँ जाके आप grab कर सकते हो, अगर आपको यह video बेची लगी है, तो hit the like button, and हाँ channel अच्छा लगता है, मैं अच्छा लगता है, प्रेस प्रेस्टाइब बटन, और हाँ अच्छा प्रेस्टाइब बैल इकन पर आल नोटिफिकेशन, चलता हम मिलता आपको नेक्स किसी ऐसी वीडियो में, तक तक के लिए, बाई बाई, और हाँ guys, always give your best.